आज एक और इस्पेशल वीडियो लेकर आयों दोस्तों जो बच्चे टैन्थ क्लास से स्टड़ी कर रहे हूं उनके लिए मैं एक इस्पेशल टॉपिक की कैसे आप नियुस बोर्ड की तयारी करो आपके पास कम से कम वन मंथ में भी आप कहो तो 20 डेज बचे हैं आपके पेप में पर कैसे प्रीफरेशन करनी है इसँब बत हुआ उन्यागा बता है तो सबसे पहले जरुए क्यक्त करना मैस करें कैसे करें और कैसे ज्यादा मार्ट्स अपगें करें तो इस्से पहले भी मैंने आपको ये बताया था कि मैस जो होती तैंग कि मैस मैस है उसमा आप जानते हो कि जो सिलिवर्श ओता है सी पियास्थ नाइन्ध कि यह उर तैंध किलास दोनों का mixer बनाके आपका 10th class का slayvers, मतलब 10th class का slayvers पूरा होता है, तो इसमें मैंने आपके module पे आपका कौन सा module ज्यादा से ज्यादा जरूरी है, इसके लिए मैंने वीडियो पहले से अपलोड कर रही है, उसकी link आपको वीडियो के description में मिल जाएगी, आप देख सकते हो इ माक्स चमक जाता आपके board में जो माक्स है वो भी चमक जाएगे, तो सबसे पहला जो है, कि आप कैसे तैयारी करो है, इस board में मैस की, तो इसके लिए मैंने आपको बताया है, कि सबसे पहला जो काम होता है, अगर अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा, या फिर दो जने कर देखना है, आप जाधा सज़्यादा माक्स गें कर सकते हैं, क्या यहां पर आपको बताऊ आपको क्या बता हुआ इन्पोर्टन को सन किस मैं तर से होंगे, किस ट्रिक से होंगे, और कौन से को सन आपके board में आएंगे, उसी को मैं आप इसमें करवाँगा, तो उन को सनो क जिस चीज को अभी तक आपने कर लिया है उसे आपको सबसे पहला काम क्या है उसे आपको revise करना क्योंकि revise करोगे तीन चीज होता है दोस्तों एक चीज होता है कि पढ़ते हो तो वह आपके सरीर पर absorb होता है और जब मैं पढ़ा रहा हूंगा वह आपका absorb होगा दूसरा जब आप पढ़ोगे तो आपके सरीर में absorb होगा मतला अफसोसित करोगे तीसरा अगर उसे आपने रिवाइज कर लिया तो आपकी खोपड़ी में घुच जाए और अगर खोपड़ी में घुच गई एक वार तो कभी निकलने वाली नहीं है और आप उसी को अपलाई करते जाओ आपका ज़्यादा मार्स करने का कोई दिक्कत नहीं होगी और यह चीज याद रखना हो जो ज जिन्होंने अभी तक कुछ कर रखा है मतलब उन्होंने पड़ाई की है तो वो क्या करें लास्ट y a rd के को संब करना और सौल करके क्या करना है उसमें आपको को संके एक से ट्रिक करना कि आपने बुक तो कर ली अब आपको यह कैसे पता चले है कि आपको बोड में माक्स मत तो आप ज्यादा मास गेन कर सकते हो इस बोर्ड में मैस में जो आपका फियर है उस डर को भगा सकते हो इस चैनल पर वीडियो होगी अपलोड उसे देखके दूसरा आपने एक जो अपना अंदर जो संकल्पना है ना उसको करके इसके बाद जो साइंस आजाता आपका साइंस उससे भी बहुत ज़्यादा फियर होता है लोग देखते हैं यह साइंस है क्या साइंस तो मेरे समझी नहीं आती साइंस तो ऐसा है साइंस कुछ नहीं है सबसे पहला क्या करना आपको साइंस के अगर आपने किया है कुछ तो ठीक है अगर नहीं किया तो भी ठीक है जो को सं के लिए आप ज़्यादा अपने उपर कोशन याद कर लें उन में से और कुछ नहीं करना वह इंपोर्टन कोशन में आपको इसी वीडियो पर बताऊं आप जो पिछली बार है और वीडियो जो इनपोर्टन कोशन की वह अपलोड हो चुकी है उसे जरूर देख ले और मैं इस पें अपलोड करूंग हुआ तीसरा लिसा इंगलीस आजाता कि इंगलीस कि तयारी कैसेड है या फ्राप auxerocy की तउरिय तो मैस की तयारी तो साइंस की तयारी ने है कितना भी कर लो अगर आपको यह न है कि अगर को कुछ को अगर को दिक्कत है तो नी हो जी Walk तो उसमें को now का यह नहीं जाएंगे ूठकी आने है आपके एक्सराइज के मतलब आपके टैक्स बॉक के कोशन आते हैं वो आने मतलब जो आपका अप्लिकेशन आ गए ग्रामर राइटिंग आ गए यह सब आ गए लिट्रेचर आ गए यह सब आपके सेम नहीं आते तो उसे आपको क्या करना है ज्यादा से ज्यादा कोशन पेपर सॉल्फ बस इंगलिस में कुछ नहीं किया है तो बस स्क्रियर स्टेवल्स कर लो एक जो एक जो बीडिया की आप लोड हो रखिए उसे आप देख लो जाद़ से ज्यादा मांख जियन कर पाँ दौत करना हूं आपको निचे सब चीजों की आपको बॉक्स में लिंक मिल रहत चीज पाँगा चीज यह बताना चाहूंगा मैं कि क्कुंच बहुत अपना है चिन व मारा तो क्यों आपको किसी घृत हो रहा हुआ है तो इसका को किस घृतों में बस आपको जब 对 को से लुक खर सेंग आप 2 थे को संट धिले- docu तो दो सकंड में आपको अंसर मिल जाएगा अगर नहीं मिलता तो इस बड़सप की लिंक के उस बड़सप पे सेंड करो आपको उसका अंसर मिलेगा ओकर दोस्तों अगर इन सब चीजों कोई भी दिक्कत हो तो नीचे कमेंट करके बताना और इस यूशफुल वीडियो को ज्य सबसे पहले मिल जाएगे जाहिन ज्यावाब तेरा कोई ना जवाब तेरा कोई ना जवाब